प्यारे बच्चों, आज की कहानी का शीर्षक है संत की परीक्षा। एक संत का संपूर्ण जीवन परमात्मा के चरणों में समर्पित था। उनका विचार था कि ईश्वर के निरंतर चिंतन से जीवन अमृतमय हो जाता है। संसार की सभी वस्तुएँ नश्वर और क्षणभंगुर होती हैं। इनमें अनुरिक्त हमें कष्ट पहुंचाएँगी। एक दिन संत एकांत में बैठकर साधना कर रहे थे कि उनके एक मित्र वहाँ पहुँचे। उनके वह मित्र उस दिन सोच कर आए थे कि वह संत की परीक्षा लेंगे। उन्होंने कुछ इस तरह की भाव भंगिमा बनाई जैसे किसी बात को लेकर बहुत चिंतित हैं। उनकी ऐसी स्थिति देखकर संत ने पूछा, आप बहुत चिंतित दिखाई दे रहे हैं, आखिर बात क्या है? मित्र बोले, कुछ मत पूछो मित्र, शायद हम लोगों के भाग्य में ऐसा बुरा दिन देखना ही लिखा था। क्या आपको मालूम नहीं है कि आज रात को ही संपूर्ण संसार काल के गाल में समा जाएगा, रात को प्रलय आ जाएगी। ये सुनकर संत आनंद से झूम उठे। उन्होंने हंसकर कहा, मित्र, ये तो आपने बड़ी अच्छी बात बताई है। इससे बढ़कर कोई दूसरी शुभ समाचार नहीं हो सकता। इस जीवन के विषय में कुछ भी तय करने वाले हम तो नहीं हैं। इसका रहना या नष्ट होना उस अदृश्य शक्ति के हाथ में है। फिर हम क्यों इसे लेकर चिंतित हों? मनुष्य इसलिए इतने कष्ट झेलता है क्योंकि वह स्वयं को ही नियंता मान बैठता है, जबकि नियंता तो कोई और है। इसलिए जब तक जीवन है तब तक हम प्रसन्न होकर जिएँ और सत्कार्यों से दूसरों का जीवन भी सुखी बनाने का प्रयास करें। संत के मुख से ऐसे शब्द सुनकर उनका मित्र अवाक होकर उन्हें देखता रह गया।
संत ने आगे कहा, ये भविष्यवाणी तुम नहीं सुनाते तो मृत्यु का कोई निश्चय नहीं था कि वह कब आएगी। अब तो ये निश्चय हो गया, अब तो आखिरी समय के लिए स्वयं को तैयार कर लो। कुछ शुभ कर्मों का आयोजन और परमात्मा का स्मरण, यही तो मृत्यु को सहज स्वीकार करने के योग्य बनाते हैं। जिसके पास ये है, उन्हें मृत्यु का कैसा भय? वह तो मृत्यु को जन्म, मृत्यु के चक्र से मुक्त होने का साधन बना लेते हैं। धन्यवाद।